हेलो एवरीवन, तो कैसे आप सभी? आई होप आप सभी स्टूडेंट ठीक होंगे। तो मैं विवेक आपका फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार CollegeUpdates में। तो देखिए, आपकी जो मार्च एग्ज़ाम, जो मार्च में एग्ज़ाम कराया जाएगा उसकी गाइडलाइंस फाइनली आ चुकी है। ओपन बुक एग्ज़ाम की जो गाइडलाइन है, सेमेस्टर एग्जामिनेशन First Semester और सेकंड फेज़ की जो एग्ज़ाम मार्च में कंडक्ट कराए जाएंगे उनकी गाइडलाइंस फाइनली रिलीज कर दी गई है DelhiUniversity द्वारा। और ये गाइडलाइन आपको सोल की साइट पे भी एक से दो दिन में मिल जाएगी, ठीक है। तो ये गाइडलाइन अभी भी आई है और इस गाइडलाइन में अब मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसीजर बताऊंगा कि क्या-क्या आपको रूल्स फॉलो करने हैं, कैसे क्या करना है, सब कुछ इस गाइडलाइन में होगा। बने रहिए अभी तक के दस मिनट तक की वीडियो के लिए, क्योंकि दस मिनट तक मैं आपको सारा कुछ समझा दूंगा आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड, ठीक है। तो देखिए, पहला पॉइंट इसमें लिखा हुआ है कि नोटिफिकेशन इशू किया गया है चौदह दो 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 हज़ार बाईस को देखते हुए, ठीक है, आप देख लेना। और पहले इसमें दिखा, पहले दूसरे पॉइंट में लिखा हुआ है कि इस एग्ज़ाम में कौन-कौन एलिजिबल होगा। फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट एलिजिबल होंगे, थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट जिन्होंने एग्ज़ाम नहीं दिया और जो एक्स स्टूडेंट है, ठीक है। तीसरे में लिखा हुआ है जिनकी बैक आ रखी है, एन सी वैप और रेगुलर से बिलोंग करते हैं, जिनकी बैक आ रखी है किसी में भी, तो वो भी इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं। इंप्रूवमेंट अगर आप उन्होंने भर दिया है फॉर्म तो वो भी इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं, ठीक है। बाकी डेट शीट वगैरह इन्होंने मेंशन कर रखी है तो इसमें कुछ इतना खास नहीं है। तीसरे में बता रखा है थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर के वो स्टूडेंट जिनका एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड हो गया था नवंबर दिसंबर में, वो भी मार्च में एग्ज़ाम देंगे ओपन बुक एग्ज़ाम के माध्यम से। चौथा है कि all student must respective course fill, मतलब कुल मिला के आपको एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप करना है तभी आपका एडमिट कार्ड आएगा, ऐसा चौथे पॉइंट में लिख रखा है। और पांचवें बता रखा है एडमिट कार्ड जल्दी DelhiUniversity की साइट पे अवेलेबल हो जाएगा एन सी वैप और रेगुलर वालों के लिए, और सोल के लिए उनकी डैशबोर्ड पर एडमिट कार्ड उनका आ जाएगा, ठीक है, एक हफ्ते पहले। छठे पॉइंट में इन्होंने दे रखा है कि अगर आपकी कोई भी डी-, डिटेल वगैरह, अगर किसको भी आपको जानकारी वगैरह चाहिए तो आपको ऑफिशियल ईमेल कॉलेज के द्वारा अपडेट और एसएमएस के जरिए आपको टाइम टू टाइम इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी, जो यूनिवर्सिटी आपको शेयर करता रहेगा। छठे पॉइंट में दे रखा है। और सातवें में आपको दे रखा है कि आपके जो मोबाइल नंबर है और ईमेल आई आईडीज़ हैं नोडल ऑफिसर के पास भेज दिए जाएंगे और नोडल ऑफिसर के ईमेल आईडीज़ और मोबाइल नंबर इंस्टीट्यूट की वेबसाइट पर रिलीज़ कर दिए जाएंगे एग्जामिनेशन के टाइम पे। जो भी आपको हेल्प वगैरह चाहिए तो आप उनसे जैसे रिलीज़ होंगे हम आपको बता देंगे, ठीक है। आठवें पॉइंट में देखिए, आठवें पॉइंट पे इन्होंने बता रखा है front sheet demo, front sheet में क्या क्या आपको लिखना है, मतलब हर आंसर सीट पे एक फ्रंट सीट डेमो बनता है, मतलब फ्रंट सीट पे आपको क्या क्या डिटेल डालनी है, date and examination, examination roll number, name of the programme, semester, unique paper code, title of the paper, ये आपको डिटेल डालनी है। आठवें पॉइंट में ये साफ साफ बता रखा है। नौवें पॉइंट में इन्होंने बता रखा है कि टोटल टाइमिंग आपको कितनी मिलेगी, टोटल एग्जामिनेशन में जो आपको टाइमिंग मिलेगी वो चार घंटे की मिलेगी, जैसा कि हम पिछली बार भी बोलते आ रहे थे, तीन घंटा लिखने का और एक घंटा अपलोडिंग और डाउनलोडिंग का मिलेगा।
ठीक है। और जो पी डब्ल्यू डी कैटेगरी के जो जो दिव्यांग स्टूडेंट है उनको छः घंटे का टाइम दिया जाएगा, ठीक है। नौवें पॉइंट में इन्होंने मेंशन किया है। अब देखिए इसमें इंपॉर्टेंट केस में दे रखा है कि अगर बाई चांस मान लीजिए कनेक्टिविटी पुअर रहती है आपके डिवाइस की, या मान लीजिए ने-, नेटवर्क चले जाते हैं या मोबाइल ख़राब हो जाता है, तो आपको एक घंटा और एक्स्ट्रा टाइम दिया जाएगा चार घंटे के अलावा इन इमरजेंसी केसेस। बट इसके अंदर शर्त ये रहेगी कि जब भी आप अपनी आंसर शीट सबमिट करोगे पोर्टल पर या ईमेल पर, तो आपको एक एविडेंस यानी एक प्रूफ सबमिट करना होगा कि क्या वजह थी कि चार घंटे के अंदर भी आप अपना आंसर शीट सबमिट नहीं कर पाए जो इतनी लेट सबमिट कर रहे हो। उसके बाद जो आपकी आंसर शीट है वो रिव्यू कमेटी के पास जाएगी, उसके बाद ये डिसीजन लिया जाएगा कि उस आंसर शीट को कंसीडर किया जाएगा नहीं किया जाएगा। तो कोई मिलाई कंसीडर हो जाती है, वो कोशिश करना चार घंटे के अंदर ही अपनी आंसर शीट मेल और अपलोड कर देना, पूरा प्रोसेस हम बताएंगे, ठीक है। दसवें में इन्होंने बता रखा है कि आप जो भी आंसर शीट सबमिट करोगे उसको अंडरटेकिंग करके जेपीजी पीडीएफ फाइल में आपको अपलोड करने का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। और हर एक क्वेश्चन की एक पीडीएफ आपको फाइल बनानी है, जैसे चार क्वेश्चन होंगे, तीन होंगे, तो हर पीडीएफ की एक क्वेश्चन बनेगी, एक क्वेश्चन की एक पीडीएफ फाइल बनेगी और हर पीडीएफ पे एक फ्रंट शीट डेमो आपको देना होगा। ग्यारहवें में दे रखा है student should appear the examination fill the exam, मतलब एग्जामिनेशन फॉर्म आपको भरना होगा, फिजिकल मोड और रिमोट मोड, ये तो अब कुछ नहीं है, इनका तो कुछ मतलब ही नहीं बनता, आपका ऑनलाइन एग्जाम होगा, तो ये तो उन्होंने ग्यारह पर चुपका दिया है। अब देखिए रिमोट मोड बता रखा है ऑनलाइन एग्जाम के लिए आपके पास क्या-क्या होना चाहिए, ठीक है। आप किसी भी कंट्री से एग्जामिनेशन दे सकते हो, पहली शर्त ये। आपके पास laptop, desktop, mobile phone, any ऐसा भी कोई भी डिवाइस हो जिसमें इंटरनेट की कनेक्टिविटी और जिससे आप यूनिवर्सिटी का पोर्टल एक्सेस कर सकते हो, ऐसा आपके पास डिवाइस होना अनिवार्य है, ठीक है। तीसरे पॉइंट में दे रखा है स्टूडेंट आंसर शीट क्वेश्चन, जो आंस-, आपकी आंसर शीट क्वेश्चन रहेगी वो आपको पीडीएफ जेपीजी फाइल में आप बना सकते हो। सात एम बी लिमिट होनी चाहिए एक पीडीएफ फाइल की, टोटली एक पीडीएफ फाइल, फाइल जो रहेगी साठ एम बी लिमिट कम से कम होनी चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, उससे कम ही आपको पीडीएफ फाइल का साइज़ रखना है और उसको आप विदाउट किसी पासवर्ड के आपको अपलोड करना है, उसको कोई पासवर्ड आपको नहीं लगाना है, ठीक है। और फिर आपका चौथा हो गया, एक आपको स्लिप मिलेगी जब आप अपनी आंसर शीट सबमिट करोगे मेल के द्वारा या आपके पोर्टल के द्वारा, तो आपको एक आंस-, एक मैसेज आएगा DelhiUniversity के द्वारा कि जो आपकी जो आंसर शीट है वो सक्सेसफुली उनके पास पहुंच गई है, ठीक है। तो मेल को आपको रखना है फ्यूचर के लिए। पांचवा, the student who had the opted the remote mode, मतलब जिन्होंने रिमोट मोड लिया है वो घर से देंगे और जिन्होंने फिजिकल मोड दिया वो कॉलेज से लेंगे। पता नहीं ऐसा कुछ होगा तो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो उन्होंने फिजिकल मोड का दे रखा है तो इसका तो कोई बात ही नहीं होती, कोई लेगा भी नहीं, ठीक है। अब देखिए मेन चीज़, आंसर शीट आपको सबमिट क्या करनी है। देखिए मैंने आपको पहली वीडियो बना दी थी, ये लिंक है रेगुलर और एन सी वेब वालों का, जिसका लिंक है O B dot U O D dot A C dot in और school of open learning sol O V dot A C dot in, ये सोल वालों का है। तो ये दो लिंक है। जो ऊपर वाला जो लिंक है वो है आपका रेगुलर और एन सी वेब वाले स्टूडेंट के लिए, और जो सोल के स्टूडेंट के लिए वो sol O B dot U O D dot A C dot in, ठीक है। और ते, तेरहवें में लिखा हुआ है कि जो क्वेश्चन पेपर रहेगा, देखिए कई स्टूडेंट कहते हैं सर क्वेश्चन पेपर कहाँ मिलेगा, कैसे क्या है, तो क्वेश्चन पेपर आपको ओ बी पोर्टल, जो इन पोर्टल के लिंक है, इन्हीं पोर्टल को जब आप एक्सेस करोगे तो इन्हीं पोर्टल के अंदर आपको क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा एग्ज़ाम से एक दो मिनट पहले, ठीक है। वो आपको नौ नोटिफाई डेट शीट में टाइमिंग जो रहेगी उसी टाइमिंग के हिसाब से वो क्वेश्चन पेपर दिया जाएगा। अब देखिए इसमें तो कुछ इंपॉर्टेंट इन्होंने बता रखा है कि ऑल नोटिफिकेशन अवेलेबल है official website of university of Delhi, मतलब कुल मिला के यूनिवर्सिटी दिल्ली पे जो भी ऑफिशियल वेबसाइट पे जो भी नोटिफिकेशन आएंगे वो आप देखते रहे। दूसरा the student guidelines are valid only regular school of open learning और एन सी वेब के लिए गाइडलाइंस मान्य है। और एक चीज़ और इन्होंने बताई है, जो आपका रजिस्ट्रेशन है वो जब आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा उसी के दिन, उसी दिन आपका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा और इन्हीं दो पोर्टल पे आपको रजिस्ट्रेशन करना। अब इसके बाद मैं आपको वीडियो बना के दूंगा, फ्रंट सीट डेमो वगैरह की पूरा करके दिखाऊंगा किस तरीके से आपको क्या करना है। कुल मिला के पूरा ये है, ए फोर साइज पे आपको लिखना है, प्लेन और ब्लैंक दो, दोनों में से कोई भी सीट आप यूज कर सकते हो, ठीक है। और क्या कहते हैं, आपको एग्ज़ाम में चार घंटे का टाइम मिलेगा और पी डब्ल्यू डी वालों को छः घंटे का, एक घंटा एक्स्ट्रा तब मिलेगा जब इन इमरजेंसी केसेस अगर बाई चांस आप अपनी आंसर शीट सबमिट नहीं कर पाते हो। तो जल्दी जल्दी मैंने बता दिया, फ्रंट शीट डेमो ये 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 डिटेल आपको हर एक पीडीएफ के फ्रंट शीट पे आपको डालनी डालनी है। तो ठीक है, वीडियो कैसी लगी वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और कोई अपडेट होगी मैं आपको जरूर बताऊंगा। Thank you so much.